हेलो दोस्तों, गुड मॉनिंग, मैं वंटी रवानी, बीहर ग्लासे में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ, काफी समय साब लोग के सामने वीडियो लेके नहीं आप आ रहा था, और अपकमिंग एक्जाम्स, गुरूप डी और स्वागत करेंगे, एक मार्क से देखने को मिलता है रेल्योए में और स्वागत करेंगे, जो पूछा गया कोशन है, वैसा ही कोशन को आज हम डिल करेंगे, कुछ अंदाज अलग होगा, ठीक अलग होगा, बहुत अच्छा लगेगा आपको, चले स्टार्ट करते हैं, हेलो दोस्तो, आज मैं आप लोगे के लिए स्क्वाइर और रूट के कुछ कोशन्स ले करके आया हूँ, जो आरफिय अप कॉंस्टेबल 2019 में पूछे गए हैं, इन सारे कोशन्स को हम 2 से 5 सेकेंड में जितनी जल्दी हो सकता है, उतने जल्दी इसको सॉल्ब करके, सीखेंगे, इसको कैसे सॉल्ब होता है, इससे पहले मैंने स्क्वाइर और रूट के कुछ विडियो बनाये हैं, जहांपर मैंने आपको स्क्वाइर रूट को सॉल्ब करने का तरीका बताया है, लेकिन आज हम औप्शन के थुरू इसको सॉल्ब करेंगे, अब बहुत जल्दी सॉल्ब होगा, चलिए देखते हैं इसinfect कैसे काना है, इसको solve करने के लिए कुछ बातों को आपको ध्यान वे रखना हो, जैसे मैंने आपको पहले बोला था, कि कम से कम आपको 25-30 तक स्क्वाइर याद रखना है, इसका use क्या होगा, जितनी भी स्क्वाइर होते हैं, उनके लास्ट के जो टू डिजिट होते हैं, वो एक स्क्वाइर नमबर के आने वाले लास्ट के दो डिजिट होते हैं, जैसे की 1 का square 0,1 दो का square 0,4, 3 का square 0,9 4 का square 16 6 का square 36, 21 का square 4,41 में लास्ट में 41 ऐसी जितनी भी पॉन्बर जो square होते हैं सारे के last में जो 2D होते हुए कि square में आने वाले number होते हैं इसको हम कैसे solve गड़ेंगे? ध्यान देजीएगा इस पर दो बात पर फोकस करना है एक बात हो गया क्या कि जितने भी square होते हैं पहला point square के last two digits last two digits दूसरा point क्या हो गया 50, 100, 1500, 200, 200 50 के range में आपको number को यूज करना है 50, 100, 1500, 200, 200 इन सभी के range में इस number को यूज करना है 50 के square, 100 का square 1,500 का square 200 का square करना क्या है गाइस अच्छा से समझेंगे जैसे मेरे पास पहला question है 10,201 का square root find करना है दूसरा question है 5,19,841 का square root find करना और तीसरा question है 34,596 का square root find करना जैसे मैंने आपको बोला कि square के last का two digits देखना है जैसे यहाँ पे last में two digits क्या है 0,1 0,1 किस square के last में 0,1 आता है तो आप देखेंगे एक का square जो 0,1 देता है मतलब यह हुआ कि जो भी 10,201 जिसका भी square है उसके last में एक आएगा अब करना क्या है पचास, सो, डेड़ सो, दो सो, धाई सो इन सभी को base मान के चलना है आपका answer क्या होगा एकाई अंक last में जो एक होगा वो plus 1 करना है या minus 1 करना है प्लस 1 करना है minus 1 करना है इसका मतलब क्या हुआ जैसे for example अगर आपका last में टूट जीट में 0, 1 हुआ और आपको पता चल गया कि मेरा एक plus करना और एक minus करना तो plus 1 और minus 1 कहां करेंगे जैसे base क्या बोले पचास, सो, डेड़ सो, पचास के range में लेना है तो पचास में अगर हम एक add करेंगे या पचास में एक हम minus करेंगे तो यही मेरा एक square number देगा एक के base में लेकिन यहाँ पे जितनी भी number है वो 100 के near about में है तो आपको क्या बोले कि last का two digit 0, 1 जो एक के square को बताता है तो आपका answer जो होगा, एक plus करके आएगा एक minus करके आएगा जैसे हम क्या बोले आपको range कहां से लेना है पचास के range में यह तो पचास के range में ने यह पचास के बाद 100 आता है, 100 के बाद डिर्ड़ सो आता है यह सारे 100 के near about में लेना है तो 100 में एक minus करेंगे तो 99 और 100 में एक plus करेंगे तो 101 तो यह तो 91 लेकिन 100 में एक plus करने पर एक minus करने पर मेरा answer 111 नहीं आएगा, यह भी नहीं हो सकता तो मेरे पास दो एप्सन बच गिया या तो 99 होगा या तो 101 होगा अब कैसे पता करेंगे कि यह दोनों answer कौन है अब आप लाश्ट का टीन डिजिट को देखिए लाश्ट का टीन डिजिट देखें 102 दिखा तो 102 जो है वो 10 के square से ज़्यादा है इसका मतलब 10 के square से ज़्यादा है तो यह 10 बन जाएगा आए दोनों मिल करके एक डिजिट बन जाएगा मतलब क्या हो गया जो भी number है वो 100 से ज़्यादा होगा तो 100 से ज़्यादा यह है या यह है तो बोलेंगे कि यह है सेम सेकंड कुश्यन में देखेंगे 5,19,841 तो लाश्ट का दो डिजिट आप देखिए 41 कहां पे आता है आप बोलेंगे 41 21 के square में आता है ठीक है तो आप क्या समझें आप 21 पलस करेंगे या 21 माइनस करेंगे तो हम देखते हैं का 750 के square में आता है 700 में 21 जोड़ेंगे तो 721 अंसर हो सकता है 600 में अगर हम जोड़ते हैं 21 तो अंसर नहीं आएगा अगर हम 600 में 21 माइनस करते हैं तो अंसर आ सकता है अगर 600 में 21 जोड़ेंगे तो 631 नहीं हो सकेगा या साले 600 में माइनस करेंगे 21 तो भी नहीं आएगा यहां भी अगर हम 700 के बेस में देखते हैं 21 जोड़ने पे 721 होता है यहां तो 731 है अगर 750 में अगर हम माइनस करते 21 तो 729 होना चीए यहां पे 31 यह भी नहीं होगा अब दो अप्शन बचेगे आपका जो अंसर देगा लेगन आप क्या जानते हैं 21 जो है वो या तो आपका 700 के बेस पे आएगा तो 721 होगा और 600 के बेस पे आगा तो 629 होगा आप आगे थोड़ा देखेंगे तो यह नंबर क्या दिख रहा है 5158 चो की काफी बड़ा नंबर है आप समझ नहीं पाएंगे किसके स्क्वाइर के नियर अबाउट है तो हम क्या करते हैं इसको दो दो पेर में रख लेते हैं जैसे हम पहले देख चुके हैं सबसे लाष्ट पेर 51 है 51 किसके स्क्वाइर से जादा है तो बोलेंगे 7 के स्क्वाइर से जादा है और 8 के स्क्वाइर से कम है तो इन दोनों का बेस को आप 0 बना दिजी मतलब अंसर आपका 700 से 800 के बीच में आएगा 700-800 के बीच में कौन सा नंबर ये या ये तो बोलेंगे ये तो अंसार आपका हो जगा 721 दो काम करना आपको एक लास्ट का टूड जीड देखना है देखने से मालूम लग जाएगा कि कौन सा होने वाला अंसर और जल्दी से देख लेना है कि किसके स्क्वाइर के लास्ट में ये नंबर आता है बस इतना ही करना है जैसे यहाँ पर देखिए आप 34596 है लास्ट में 96 कहां आएगा तो बोलेंगे 14 के स्क्वाइर में 96 आता है 14 के स्क्वाइर में 96 आता है और दो सो में माइनस करेंगा तो भी नहीं आएगा दो सो में करेंगा हम 148 करते हैं तो भी नहीं आएगा और 200 में माइनस करेंगा तो भी नहीं आएगा अब यहां दिखिए 200 में करेंगा हम 148 करते हैं तब तो 214 हो जाएगा लेकिन 200 में जैसे हम 14 मैनिस करेंगे तो 186 जो मैच कर रहा है इसका अंसर क्या होगा 186 इतना ही करना है आपको और आपका अंसर जो आपके सामने होगा चलिए और कुछ कोशन हम प्रैक्टिस करते हैं देखते आगे चलिए दोस्तों कुछ और कोशन हम करते हैं जो आपका ग्रूबडी 2018 में पुछा गया कोशन है स्क्वार रूट से सेम जैसे हम सीखें अभी वैसे ही सारे कोशन को सॉल्व करेंगे देखें गया एक लाख 13184 शैटीस हजार दोसो उन्चास और दो लाख 34,004 तो आप देखें कि लास्ट के टू डिजिट में क्या 84 उन्चास उन्चास आप देखेंगे अगर आपको याद है तो बोलेंगे 22 के स्क्वार 25 के स्क्वार कितना होता है 484 25 तक स्क्वाइर रखेंगे याद आपका solution हो जाएगा ठीक है तो क्या सीखिया 22 का स्क्वाइर 484 होता है इसका मतलब 22 पलस करेंगे या 22 माइनस करेंगे बेस पे 50 के रेंज में तो यह 450 के रेंज में आता है अगर हम 400 में 22 जोडते हैं तो मेरा अंसर नहीं आएगा अगर हम 400 में घटाते तो भी मेरा अंसर नहीं आने वाला है इसमें 400 में अगर हम 22 जोडते हैं तो 422 होना चे 32 है होगा नहीं 400 में अगर हम जोडते हैं 422 नहीं है लेकिन अगर हम इसको 450 में माइनस करते हैं तो 450 में करते हैं तो 428 यह answer होगा 400 में अगर हम 22 जोड़ेंगे तो 16 नहीं आने वाला ना घटाने पर आने वाला ती यह भी answer में नहीं हो देखें हम केवल जोड़ करके या घटा करके हम अपना answer को ला पा रहे हैं क्या करना लास्ट के टूड़ीट में 84 है किसके स्कॉइर में 84 आता है तो बोलेंगे 22 के स्कॉइर में 84 आता है तब क्या किये 22 या तो घटाएंगे या तो 22 जोड़ेंगे तो हम क्या किये 22 जोड़ दिये नहीं आया answer 22 घटा दिये आगे answer same to same यहाँ पर लास्ट के टूड़ीट में 49 साथ के स्कॉइर में 99 आता देख सकते हैं तो करना क्या साथ जोड़ना या साथ घटाना है अगर हम इसमें देखेंगे यह 200 का जो 50 का range में आता है 50 का table में आता 200 तो 200 में अगर हम 7 घटाते हैं त तो आ सकता है लेकिन यहाँ तो 200 से कम है तो यह answer होगा नहीं same to same यहाँ पर 200 में घटाते हैं अगर हम 7 तो 187 आएगा है नहीं 200 में यहाँ अगर घटाएंगे 7 तो भी नहीं आने वाला है इसका मतब 200 में 7 घटाने पर 193 आ रहा बस इतना ही करना और answer ले आना same to same 2,49,49 लास्ट का 2 डिजिट क्या है लास्ट का 2 डिजिट में 49 है जो 7 के square है इसका मतब्द 7 जोड़ेंगे या 7 घटाएंगे तो देखिए यह 500 के नियर बाउट है अगर हम 500 में 7 घटाते हैं तो यह 497 नहीं आने वाला तो यह मेरा answer होगा नहीं यह 500 से जादा अगर हम 500 500 में अगर जोड़ते हैं 7 तो 503 नहीं आने वाला है यह भी नहीं होगा अप मेरा answer यह 500 से कम है तो घटा के देखते हैं 500 में अगर हम 7 घटाते हैं तो 493 यह बिल्कुल सही है यह answer होगा एक option और बचा हुआ है 487 जो कर 500 से कम है तो हम घटाते हैं 7 500 में 780 नहीं आएगा इस इसे करके by options और दो तीन जो concept दीए इसको यूज करके आप सारा square and route आसानी से clear कर सकते हैं जो कि आने वाले जो पिछली एक्जाम थे सारे में पूछे गए और आने वाले जो एक्जाम है गुरूपडी और SSGD उन सारे एक्जाम में भी यह पूछने के पूरे पूरे chances हैं त आने वाले time में में और भी वीडियो आपके सामने लेकर क्या हूंगा चले आज के लजन्यवाद और यह जो channel है बी-ार classes करके अगर बी-ार classes करने टाइप करने से YouTube में अगर आपको नहीं दिखता है तो आप बंटी रवानी अगर लिखेंगे इस सबसे उपर मेरा ही channel आपको दिखेगा आप इसको subscribe कर लेंगे और आने वाले जितने भी upcoming वीडियो है उसका भरपूर लाग उठाएंगे